नमस्कार, Prime tv में आपका स्वागत है। मैं हूँ आपके साथ अनुष्का सिंह। खबरों की ओर आगे बढ़ेंगे, लेकिन उससे पहले नजर इस वक्त की हेडलाइंस पर। कैबिनेट में हो सकता है बड़ा फेरबदल, पीएम मोदी ने अमित शाह और बीएल संतोष के साथ की बैठक। स्पुतनिक वी वैक्सीन जल्द सरकारी टीकाकरण केंद्रों पर होगी उपलब्ध, अधिकारियों ने दी है जानकारी। लॉकडाउन से छूट मिलते ही बेपरवाह हुए लोग, हिमाचल में हिल स्टेशन पर लगी भीड़, नहीं मिल रहे हैं रूम। आपके किसान आंदोलन को लेकर केंद्र सरकार पर लगाए गए आरोप, कहा सरकारी अभियोजना बदलना चाह रही बीजेपी। बिहार में कोरोना संक्रमण पर लगा ब्रेक, 24 घंटे में 100 से भी कम आए मामले। तो चलिए अब रुख करते हैं खबरों का। मानसून ने अभी तक दिल्ली में दस्तक नहीं दी है। मानसून के दस्तक न देने के कारण दिल्ली के लोगों को भीषण गर्मी का सामना करना पड़ रहा है। अनुमान जताया जा रहा है कि दिल्ली में 10 जुलाई तक मानसून दस्तक दे सकता है। भारत मौसम विज्ञान विभाग की ओर से बयान जारी किया गया, जिसमें कहा गया कि दक्षिण पश्चिम मानसून 10 जुलाई तक दिल्ली सहित उत्तर भारत के अन्य क्षेत्रों में पहुँच सकता है। मौसम विभाग ने कहा कि दक्षिण पश्चिम मानसून के पश्चिम उत्तर प्रदेश के शेष हिस्सों, पंजाब, हरियाणा, राजस्थान और दिल्ली के कुछ और हिस्सों में 10 जुलाई के आसपास आगे बढ़ने की ही संभावना है। इससे 10 जुलाई से उत्तर पश्चिम और मध्य भारत में बारिश की स्थितियाँ अनुकूल होने की संभावना जताई जा रही है। जून के पहले ढाई हफ्तों के बाद मानसून दक्षिण पश्चिम आगे नहीं बढ़ा था। इस कारण दिल्ली, हरियाणा, पश्चिमी उत्तर प्रदेश के कुछ हिस्सों, पंजाब और पश्चिमी राजस्थान में अभी मानसून के लिए लोग तरस रहे हैं। मौसम विभाग ने आगे बताया कि उत्तर आंध्र प्रदेश, दक्षिण उड़ीसा तटों से सटे पश्चिम मध्य और उससे सटे उत्तर पश्चिम बंगाल की खाड़ी में कम दबाव का एक क्षेत्र बनने की संभावना है। बंगाल की खाड़ी के निचले स्तर पर नम पूर्वी हवाएँ 8 जुलाई से पूर्वी भारत के कुछ हिस्सों में प्रवेश करेंगी, जिसके कारण 10 जुलाई तक पंजाब और उत्तरी हरियाणा को कवर करते हुए उत्तर पश्चिम भारत में मानसून फैल जाएगा।
प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी के दूसरे कार्यकाल का पहला कैबिनेट विस्तार हो सकता है। इस विस्तार में 20 से ज्यादा नए चेहरे शामिल किए जा सकते हैं। इसमें उत्तर प्रदेश को सबसे ज्यादा जगह मिलने की उम्मीद है। इसके अलावा वाईएसआर कांग्रेस को भी सरकार में शामिल किए जाने की चर्चा है। पीएम मोदी की आज अहम बैठक होनी है। जानकारी के अनुसार केंद्रीय गृह मंत्री अमित शाह मंत्रिमंडल विस्तार के संदर्भ में कई अहम बैठकों में शामिल होने वाले हैं। इसके अलावा असम के पूर्व मंत्री सर्बानंद सोनोवाल को दिल्ली पहुँचने का संदेश दिया गया है। ज्योतिरादित्य सिंधिया, भूपेंद्र यादव को फिलहाल दिल्ली में ही रहने के लिए कहा गया है। वहीं जदयू से अंतिम दौर की बातचीत भी जारी है। देश भर में कोवैक्सीन, कोविशील्ड के बाद अब स्पुतनिक वी के टीके से महामारी के इस दौर में राहत मिलने की उम्मीद है। देश में रूसी कोविड वैक्सीन स्पुतनिक वी के इस्तेमाल को सेंट्रल रिसर्च इंस्टीट्यूट कसौली से सेंट्रल ड्रग्स लेबोरेटरी की ओर से मान्यता मिल गई है। वहीं अब स्पुतनिक वी टीका जल्द ही सरकारी टीकाकरण केंद्रों में मुफ्त में उपलब्ध होने वाला है। केंद्र के कोविड 19 अध्यक्ष डॉक्टर एन के अरोड़ा ने बताया कि ये टीका अब जल्द सरकारी टीकाकरण वेबसाइट पर मुफ्त में लोगों के लिए उपलब्ध कराई जाएगी। उन्होंने कहा कि इस वक्त स्पुतनिक वी प्राइवेट सेक्टर में उपलब्ध है। इसकी सप्लाई को देखते हुए हम कोशिश कर रहे हैं कि ये स्पुतनिक जल्द ही मुफ्त में वैक्सीन सबको मिल सके। स्पुतनिक वी को बता दें कि माइनस अट्ठारह डिग्री सेल्सियस का तापमान की जरूरत होती है। अरोड़ा के मुताबिक असल मकसद देश में ग्रामीण इलाकों तक इस वैक्सीन को पहुंचाना है। उन्होंने यह भी कहा कि भले ही इस वक्त टीकाकरण की धीमी रफ्तार हो, लेकिन आगे आने वाले हफ्तों में एक बार फिर से इसमें तेजी लाई जाएगी। अगर आंकड़ों की ही बात कर ले तो आंकड़ों के अनुसार देश में इस वक्त 34 करोड़ टीके के डोज दिए जा चुके हैं। वहीं 12 से 16 करोड़ और जुलाई के महीने के अंत तक लगने की आशंका भी जताई जा रही है। केंद्र के जारी एक बयान में कहा गया था कि जुलाई महीने तक 50 करोड़ डोज लगाए जाने का लक्ष्य रखा गया है। राजस्व को बढ़ाने और शराब माफिया पर नकेल कसने के लिए दिल्ली ने नई आबकारी नीति की घोषणा कर दी है, जिसके तहत ग्राहकों को अब शराब के ठेकों में वॉक इन का अनुभव देने, बियर बनाने वाली छोटी इकाइयों को बढ़ावा देने, होटल, क्लब और रेस्तरां के बार को देर रात तीन बजे तक खोलने की अनुमति देने जैसे कदम उठाए गए हैं। आबकारी नीति 2021-22 को सोमवार को सार्वजनिक किया गया, जिसमें कहा गया कि दुनिया के जिन शहरों में लोग सर्वाधिक घूमने जाते हैं उनमें दिल्ली 28वें स्थान पर है और भारत में सर्वाधिक विदेशी पर्यटक यहीं आते हैं। इसमें कहा गया है कि आबकारी राज्य के लिए राजस्व का एक महत्वपूर्ण स्रोत है। नई व्यवस्था के तहत सरकार शराब के खुदरा कारोबार से बाहर हो जाएगी, जिससे राष्ट्रीय राजधानी में सरकारी दुकानों को बंद करने और निजी कारोबारियों को बढ़ावा देने का रास्ता साफ होगा। वर्ष 2021-22 की आबकारी नीति के अनुसार शहर में शराब के प्रत्येक ठेके पर ग्राहकों को वॉक इन की सुविधा मिलेगी। यानी अब ठेकों में ब्रांड के कई विकल्प होंगे और दुकान परिसर के भीतर जाकर लोग अपनी पसंद के ब्रांड की शराब चुन सकेंगे। वातानुकूलित खुदरा दुकानों में कांच के दरवाजे होंगे। इसमें कहा गया है कि ग्राहकों को किसी दुकान के बाहर या फुटपाथ पर भीड़ लगाने और काउंटर से खरीदारी करने की अनुमति नहीं होगी। दिल्ली एनसीआर में देर रात भूकंप के झटके महसूस किए गए। भूकंप की तीव्रता रिक्टर पैमाने पर तीन दशमलव सात आंकी गई है। इसका केंद्र हरियाणा के झज्जर में बताया जा रहा है। यह भूकंप सोमवार देर रात साढ़े दस बजे आया। नेशनल सेंटर फॉर सीस्मोलॉजी के अनुसार भूकंप रात दस बजकर छत्तीस मिनट पर आया। इसका केंद्र उत्तरी झज्जर के दस किलोमीटर के अंदर था। वहीं इसकी तीव्रता ज्यादा न होने की वजह से किसी भी जान माल को नुकसान नहीं हुआ है। दिल्ली, गुरुग्राम, फरीदाबाद और नोएडा, गाजियाबाद में भी भूकंप के हल्के झटके महसूस किए गए। बताया जा रहा है कि भूकंप के झटके महसूस होते ही बहुत से लोग घरों से बाहर निकल आए। वहीं भूकंप के काफी देर तक झटके महसूस किए गए, जिसके बाद लोग काफी देर तक घरों के बाहर ही रहे। खास करके फ्लैटों में रहने वाले लोग भी ज्यादा डरे सहमे दिखाई दिए। इससे पहले 31 मई को दिन सोमवार को भी इसी तरह से भूकंप में हल्के झटके महसूस किए गए थे। वहीं उत्तर प्रदेश में अगले साल होने वाले विधानसभा चुनाव से पहले समाजवादी पार्टी के मुखिया अखिलेश यादव ने ड्रीम प्रोजेक्ट में एक लखनऊ के गोमती नदी के किनारे बना रिवर फ्रंट अब भ्रष्टाचार की जंजीरों में कसता नजर आ रहा है। दरअसल सूबे के पूर्व मुख्यमंत्री अखिलेश यादव के कार्यकाल में बने रिवर फ्रंट पर लगे घोटालों के आरोपों की जाँच कर रही केंद्रीय जाँच एजेंसी सीबीआई ने कई जिलों में छापेमारी की है। इस मामले को लेकर सीबीआई की टीम ने न सिर्फ यूपी बल्कि राजस्थान और पश्चिमी बंगाल तक छापेमारी की है। वहीं सीबीआई के निशाने पर कांग्रेसी नेता राकेश भाटी भी हैं। कांग्रेस नेता राकेश भाटी घर सीबीआई ने छापेमारी की। चार घंटे तक सीबीआई की जाँच जारी रही। वहीं डेढ़ सौ करोड़ घोटाले को लेकर रा, राकेश भाटी ने साफ तौर पर इनकार कर दिया है।
गोमती रिवर फ्रंट की जाँच चल रही है, हमने वहाँ काम किया था, उस संबंध में लोग आए थे सर्च वारंट लेके।
क्या क्या उन लोगों ने?
अब इन्होंने घर में हमारी तलाशी ली, जो उन्हें कुछ मिला हो।
अच्छा कितने घंटे आपके यहाँ सीबीआई रही?
तीन चार घंटे का। अब सियासी आप समझ सकते हैं कि अब इस गवर्नमेंट के बारे में मैं क्या कहूँ, इन्हें तो जो भी थोड़ा दिखाई देगा कि हाँ भाई ये दमदार लोग हैं उनके खिलाफ ये मुकदमे, उनके खिलाफ ये जांच, ये, ये 2022 का चुनाव आ रहा है, आप सब लोग समझ सकते हैं।
आपने आपने सर वहाँ पर प्रिंट में क्या काम किया था? कौन सा प्रोजेक्ट आपके पास था? लगभग कितना बजट का प्रोजेक्ट था आपके पास?
देखिए, ये पाँच साल हो गए इन, इन बातों को। मैं तो काम करता ही हूँ, मेरा काम, मैं कॉन्ट्रैक्टर हूँ, गवर्नमेंट कॉन्ट्रैक्टर हूँ। इरिगेशन में यहाँ नहीं, मैं बहुत।
बीजेपी विधायक राकेश सिंह बघेल के गोरखपुर निवास पर सीबीआई ने छापेमारी की। रिवरफ्रंट घोटाले में सीबीआई ने गोरखपुर में छापेमारी की। वहीं यूपी के साथ साथ पश्चिम बंगाल और राजस्थान में भी सीबीआई की छापेमारी जारी है। सीबीआई लखनऊ की एंटी करप्शन विंग ने रिवरफ्रंट घोटाले में करीब 190 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की थी। वहीं इस कार्यवाही में अभी तक कुछ निकलकर सामने नहीं आया है। तो गोरखपुर में भी इसी तरीके से सीबीआई की छापेमारी हुई है। आपको बता दें कि पूर्व सीएम अखिलेश यादव के ड्रीम प्रोजेक्ट रिवर फ्रंट घोटाले को लेकर सीबीआई लगातार छापेमारी कर रही है, जहां पर लगातार सीबीआई के बीते दिनों छापेमारी देखने को मिली। आपको बता दें कि उत्तर प्रदेश के साथ साथ राजस्थान और पश्चिम बंगाल में भी छापेमारियां की गई हैं, जिसमें 190 लोगों के खिलाफ एफआईआर दर्ज की है। इसी कड़ी में गोरखपुर में भी छापेमारी की गई है। फिलहाल सीबीआई की तरफ से कोई भी आधिकारिक बयान जारी नहीं किया गया है। आगरा में न्यू दक्षिणी बाईपास पर दिन दहाड़े लूट हुई। लोगों का कहना था कि थाना अछनेरा क्षेत्र में लूट का सिलसिला बढ़ता ही जा रहा है। बाइक सवार लुटेरों ने महिला की चेन लूट ली। इस दौरान महिला को गंभीर चोटें भी आई। वहीं बाइक सवार लुटेरे मौके से फरार हो गए। इसके बाद सूचना मिलते ही पुलिस कप्तान आला अधिकारियों के साथ घटनास्थल पर पहुंचे। लुटेरों को पकड़ने के लिए पुलिस कप्तान ने तत्काल तीन टीमों का गठन कर दिया है और ये आशा जताई है कि जल्द ही अपराधी को गिरफ्तार कर लिया जाएगा।
पुलिस को सूचना मिली थी लगभग चार बजे के आसपास। भाई और उसका बहन दोनों अपना ससुराल से मायके जा रही थी मथुरा में। वो रात रास्ते में जाते समय केटम हाईवे पर दो लड़के मोटरसाइकिल पीछे आया था, उनसे चापटा मारा है। तो चापटा मारते समय जो लड़की है वो पीछे गिर गया है और उनका चापटा मार गिरने से वो उनका पीछे से चोट लग गया था सिर पे। और तुरंत उन लोग भाई लोग तुरंत गांव को बगल में है तो तुरंत भाई लोगों ने सभी हॉस्पिटल ले गया था, प्रभा हॉस्पिटल और रेनबो हॉस्पिटल ले गया था। हॉस्पिटल में जाते समय वहाँ इलाज के तुरंत मृत्यु हो गया है, मृत घोषित हुआ है और अभी पोस्टमार्टम करवा रहे हैं हम लोग और हम मौके पर घटना संरक्षण किया है। हमारा टीम लगी है, जो लड़के पीछे कौन आया है ये सब चीज़ हम लोग लगी है। अभी कुछ यहाँ आसपास घटनास्थल पर कुछ लोग कुछ।
देश के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह कानपुर पहुंचे, जहां उन्होंने श्यामनगर स्थित हरिहर धाम में अपने गुरु हरिदास से मिलकर उनका आशीर्वाद लिया। रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह ने भारत की सीमा पर पाकिस्तानी ड्रोन के हमले को लेकर बोला कि देशवासियों को आश्वस्त करता हूं कि देश पूरी तरह से सुरक्षित है। जो भी चैलेंजेस सामने आएंगे, हमारी आर्मी निपटने के लिए पूरी तरह से उसमें सक्षम है।
जस्टिस एंड ह्यूमैनिटी, यही हमारा आधार रहा है राजनीति करने का।
ये कह रहे हैं मुसलमानों में डर पैदा किया गया है इससे वोटों के लिए।
नहीं नहीं, वो तो अपना पोलराइजेशन करने वाले डर पैदा करते हो, चाहे भारतीय जनता पार्टी हो अथवा जिस विचारधारा को हम लोग मानने वाले हैं उस पर वो लोग कभी इस प्रकार की बात नहीं करते हैं। और धर्मांतरण अथवा कोई जब अन्य कोई यदि प्रश्न होगा तो कानून के दायरे में कोई भी यदि आएगा तो बख्शा नहीं जाएगा, चाहे कोई भी हो, चाहे वो किसी जाति पंथ और मजहब का।
उत्तर प्रदेश में कोरोना वायरस संक्रमण का खतरा कम होने के साथ साथ जनजीवन अब सामान्य हो रहा है। प्रदेश सरकार चरणवार लोगों को राहत दे रही है। उत्तर प्रदेश में लॉकडाउन को धीरे धीरे खोला जा रहा है। इसी क्रम में सोमवार से उत्तर प्रदेश में मल्टीप्लेक्स, सिनेमा हॉल, जिम और स्टेडियम खोल चुके हैं। इसको भी पाँच दिन के लिए खोला गया है। इस दौरान भी लोगों को कोरोना प्रोटोकॉल का बेहद सख्ती से पालन करना होगा। सभी जगह पर सरकार निगरानी करेगी। इस संबंध में मुख्य सचिव राजेंद्र कुमार तिवारी ने गाइडलाइन जारी करते हुए कहा कि कंटेनमेंट जोन को छोड़कर मल्टीप्लेक्स, सिनेमा हॉल, जिम और स्पोर्ट्स स्टेडियम सप्ताह में पाँच दिन तक खुल सकेंगे। लखनऊ के आशियाना के जिम संचालक अनिरुद्ध सिंह ने योगी सरकार का धन्यवाद किया। उन्होंने कहा कि जिम में आने से पहले कोविड प्रोटोकॉल का पालन किया जाएगा, साथ ही जिम को हर दिन सैनिटाइज भी किया जाएगा।
नमस्कार, मेरा नाम अनिरुद्ध सिंह है और मैं लखनऊ में एक जिम चलाता हूँ। सबसे पहले मैं माननीय मुख्यमंत्री जी का धन्यवाद अदा करना चाहूँगा कि उन्होंने जिम खोलने की परमिशन दी। साथ ही साथ मैं उन सभी मित्रों को शुभकामनाएँ देता हूँ जो एक जिम ओनर हैं, जो एक जिम संचालक हैं, जो जिम चला रहे हैं। साथ ही साथ मैं अपने स्टूडेंट्स, अपने क्लाइंट से एक अनुरोध करना चाहता हूँ कि वो गवर्नमेंट की गाइडलाइंस को पूरी तरह से फॉलो करें, पूरी तरह से अपना सैनिटाइज़र कैरी करें, वैक्सीन लगवाएँ, साथ ही साथ हो सके तो फेस शील्ड, ग्लव्स लेकर जिम में आएँ और जिम में बहुत अनुशासित तरीके से भीड़ ना बढ़ाएँ और बहुत अनुशासित तरीके से अपनी एक्सरसाइज।
तो लखनऊ में अब पाबंदियों को हटा दिया गया है। आपको बता दें कि सोमवार से कोरोना कर्फ्यू में ढील दी गई है, जिसके बाद अब सिनेमाघरों, जिम और स्पोर्ट्स कॉम्प्लेक्स को खोलने की अनुमति दे दी गई है। आपको बता दें कि अब उत्तर प्रदेश में कोरोना संक्रमण के मामलों में कमी आई है, जिसके बाद अब इस तरीके से राहत मिलनी शुरू हो चुकी है। आर्थिक तंगी से जूझ रहे बीएसएनएल के मैनेजमेंट द्वारा कर्मचारियों के भविष्य से खिलवाड़ किया जा रहा है, जिसको लेकर आज भारतीय टेलीकॉम एम्प्लॉइज यूनियन ने प्रदेश के खिलाफ और सरकार के खिलाफ प्रदर्शन किया। यूनियन के उपाध्यक्ष शिव शिव ने उपाध्याय ने बताया कि कोरोना काल में जिन कर्मचारियों की मौत हो गई थी उन्हें उचित मुआवजा दिया जाए। कोरोना काल में हजारों कर्मचारियों के पैसे काटे गए, वो आखिर क्यों काटे गए? उन्होंने कहा कि नॉन एग्जीक्यूटिव प्रमोशन पॉलिसी रद्द कर नई पॉलिसी बनाई जाए। इसके अलावा कर्मचारियों को मिलने वाली मेडिकल सुविधाओं में भी सुधार किया जाए।
स्पेक्ट्रम फोर फाइव जी इसके बारे में कर्मचारियों की आर्थिक स्थिति बदहाल है, उसको ठीक करने के बारे में जहाँ जहाँ पर भी लोगों के कॉल डाइवर्ट हो जाते हैं, कॉल पास नहीं हो पाते हैं, तमाम तरीके से दिक्कतें आती हैं, जिसके कारण से लोग बीएसएनएल छोड़ करके दूसरे कंपनियों में अपना नंबर पोर्ट कराते हैं, उस प्रमुख समस्या को दूर कराने के लिए। साथ ही साथ देश की जो स्थिति आज बीएसएनएल, देश की स्थिति में बीएसएनएल का जो रूप आया है, उसके लिए आईटीएस अधिकारी जिम्मेदार हैं। कर्मचारियों का तो सब कुछ हो गया, कर्मचारियों को वीआरएस दे दिया, बल्कि वीआरएस नहीं कहा जाए, अधिकारियों ने सीआरएस के रूप में उसको कराया, लेकिन आईटीएस जिन्होंने कराया वो कब जाएँगे? आईटीएस की भी संख्या इतनी आवश्यकता नहीं है, इसलिए आईटीएस को भी इमीडिएट उनके ऊपर अंकुश लगना चाहिए।
तो लखनऊ में बीएसएनएल कर्मचारियों का प्रदर्शन देखा गया है। आपको बता दें कि सरकार के खिलाफ बीते दिनों बीएसएनएल कर्मचारियों ने प्रदर्शन किया। साथ ही उन्होंने सरकार से मांग की है कि उनकी मांगों को जल्द स्वीकार किया जाए। उनके कुछ प्रमुख मांगे हैं जिसमें उन्होंने साफ तौर पर कहा है कि उनकी स्वास्थ्य व्यवस्था पर भी ध्यान दिया जाए, जो उन्हें स्वास्थ्य सुविधाएँ दी जा रही हैं उसकी गुणवत्ता में सुधार किया जाए। साथ ही वेतन को लेकर भी उन्होंने सरकार से कई मांगे की हैं। राजधानी लखनऊ में नादरगंज चौकी इंचार्ज ने एक मिसाल पेश की है। उन्होंने अपने बच्चे के जन्मदिन पर गरीब बच्चों को फल बांटे। इसके साथ ही उन्होंने कहा कि उपवन में गायों को खाना भी खिलाया। आपको बता दें कि तस्वीरों में दिख रहे चौकी इंचार्ज का नाम दिनकर वर्मा है। ये मिसाल उन लोगों को समझना जरूरी है जो बड़े-बड़े होटलों में अपने बच्चों का जन्मदिन मनाकर लाखों रुपए बर्बाद कर देते हैं। अगर पुलिस महकमे के एक छोटे से चौकी इंचार्ज ऐसी मिसाल पेश कर सकते हैं तो और भी लोगों को इस तरीके से आगे आना चाहिए, जिससे उन गरीब लोगों को कम से कम एक दिन की राहत मिल सके जो रोटी के लिए तरसते हैं। जालौन के थाना क्षेत्र में अज्ञात बदमाशों ने पैंसठ साल की महिला की निर्मम हत्या कर दी। आपको बता दें कि ये पूरा मामला जालौन के कोटोह थाना क्षेत्र का बताया जा रहा है। वहीं सूचना मिलते ही मौके पर पहुँची तो पुलिस ने मौके का जायजा लिया। पुलिस मामले की जाँच कर शव को पोस्टमार्टम के लिए भेज दिया है। फिलहाल बताया जा रहा है कि वृद्ध महिला अपने छोटे नातियों के साथ घर पर रहती थी, जबकि उसका पति मंदिर में रहते थे। वहीं अज्ञात बदमाशों ने घर में रखे रुपयों को चुराने का प्रयास किया और महिला की गला रेत कर हत्या कर दी। फिलहाल पुलिस पूरे मामले की जाँच में जुटी है।
हाँ यह थाना हदरुक क्षेत्र के गांव मड़ोरा की घटना है। आज सुबह पुलिस को जानकारी हुई है, ये विद्यावती हैं, करीब सत्तर साल की। इनके गले पे दोनों तरफ किसी शार्प नुकीली चीज़ से इनका मर्डर किया गया है। एक ट्रैक्टर चालक है जो उनकी खेती बाड़ी, ट्रैक्टर इनका था अपना पहले से, तो ये किराए पे खेती लेके करते थे। आ, कुछ पैसे वैसे बता रहे हैं लोग कि रखे हुए थे, वो वजह है या कोई और वजह है, इसकी जांच की जा रही है। पुलिस टीम है, फोरेंसिक टीम भी आई हुई है, सर्विलांस सेल आ रही है। किसी बच्चे बता रहे हैं कि ये इनकी दादी जो है रात को किसी से बात कर रही थी। अगर बच्चे सही बोल रहे हैं तो मोबाइल कब्जे में नंबर लेकर उसका सीडीआर निकलवाएंगे और घटना।
रायबरेली में एसपी के निर्देश पर अपराधियों के खिलाफ लगातार अभियान चलाया जा रहा है। बछरावां थाना क्षेत्र के अंतर्गत बंधन बैंक के कर्मचारी से हुई लूट का खुलासा करते हुए पुलिस और एसओजी ने चार शातिर लुटेरों को गिरफ्तार कर लिया है। आरोपियों के पास से पुलिस ने सतहत्तर हजार चार सौ रुपए नकद, एक मोबाइल फोन और एक तमंचे को भी बरामद किया है। तो रायबरेली में इस वक्त पुलिस को बड़ी सफलता मिली है। आपको बता दें कि बंधन बैंक के कर्मचारी से बीते दिनों लूट की वारदात को अंजाम दिया गया था, जिसके बाद पुलिस और एसओजी की टीम ने चार शातिर चोरों को गिरफ्तार कर लिया है। साथ ही उनके पास से नकद, मोबाइल फोन और तमंचा भी जब्त किया गया है।
ये 24 तारीख को थाना बछरावां में बंधन बैंक के एक कर्मचारी आ रहे थे, जिनको बाइक सवार तीन लोगों ने जिनका बैग छीन लिया था, जिसमें एक लाख दस हजार रुपए थे। इस घटना के अनावरण के लिए थाना बछरावां और एसओजी टीम को लगाया गया था, जिनके द्वारा आज चार लोगों को गिरफ्तार किया गया है, जिसमें एक योजनाकर्ता और तीन घटना कारित करने वाले लड़के।
शाहजहांपुर में पुलिस को बड़ी सफलता हाथ लगी है। बता दें कि पुलिस ने 450 ग्राम चरस बरामद करते हुए एक अभियुक्त को गिरफ्तार किया है। अंतर्राष्ट्रीय बाजार में पकड़ी गई चरस की कीमत इस वक्त लगभग 90 लाख रुपए बताई जा रही है। पुलिस अधीक्षक ने बताया कि मुखबिर से सूचना मिली थी कि बिजलापुर गांव के पास एक युवक चरस की तस्करी के लिए मौजूद है। सूचना मिलते ही पुलिस की एक टीम मौके पर पहुंच गई और तस्कर को रंगे हाथों गिरफ्तार कर लिया गया। आरोपी तस्कर के पास से एक प्लास्टिक के थैले में 450 ग्राम चरस भी बरामद की गई। पुलिस ने अभियुक्त के खिलाफ एन एनडीपीएस एक्ट के तहत मुकदमा पंजीकृत कर उसे जेल भेज दिया है और फिलहाल पुलिस आगे की तफ्तीश में जुटी हुई है।
मादक पदार्थों की अवैध तस्करी करने वाले जो अपराधी हैं उनके विरुद्ध निरंतर जनपद में कार्रवाई चल रही है। इसी क्रम में थाना रामचंद्र मिशन को एक महत्वपूर्ण सफलता प्राप्त हुई। मुखबिर की सूचना पर रामचंद्र मिशन की पुलिस टीम द्वारा पप्पू पुत्र छुटकन्नू, ये रहने वाला ग्राम भर, भरगवा का है, जो थाना सेहरामऊ दक्षिणी में है। इसके कब्जे से साढ़े चार सौ ग्राम चरस बरामद हुई है, जो बहुत।
संभल में महिलाओं और एक युवक की लाठी डंडों से मारपीट का वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। वायरल वीडियो में कुछ युवक ट्रैफिक पुलिस की मौजूदगी में महिलाओं और एक युवक के साथ लाठी डंडे और ईंट से मारपीट करते नजर आ रहे हैं। वहीं पुलिस वायरल वीडियो की जानकारी के बाद मामले की जांच में जुट गई है। तो संभल से ये पूरा मामला सामने आया है, जहां मारपीट का वीडियो इस वक्त सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है। आप साफ तौर पर तस्वीरों में देख सकते हैं कि किस तरह से दिन दहाड़े इस तरीके से मारपीट की वारदात को अंजाम दिया जा रहा है। वहीं तस्वीरों में साफ तौर पर दिख रहा है कि कुछ लोग महिलाओं को और एक युवक को निशाना बनाते हुए उन पर लाठी डंडों और ईंट से हमला कर रहे हैं। वहीं हैरानी की बात तो यह है, वहां पे एक ट्रैफिक पुलिस वाला भी मौजूद था, जिन्होंने उन्हें रोकने की भी कोशिश की, पर अपराधी जो थे वो रुकने का नाम नहीं ले रहे थे। फिलहाल ये पूरा वीडियो सोशल मीडिया पर वायरल हो रहा है और वीडियो वायरल होने के बाद अब पुलिस ने मामले का संज्ञान लिया है और पुलिस मामले की जांच कर रही है। और इसी के साथ खबरों में फिलहाल इतना ही। देश दुनिया की बाकी की तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए Prime TV के साथ। नमस्कार।